हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग करंट अफेयर का चौथा क्लास लेके आ रहे हैं। करंट अफेयर का ये चौथा वीडियो है हमारा। इसमें हम लोग फाइव क्वेश्चन पे डिस्कस करेंगे जो करंट इवेंट से रिलेटेड हमारा डिस्कशन है। जिन CUET से रिलेटेड प्लस और भी जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट होते हैं उसमें जैसे जामिया हो गया, DU हो गया, जे एन यू हो गया या AMU हो गया या BHU हो गया, ये लोग जो एंट्रेंस टेस्ट लेते हैं तो उसमें जो करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रिसेंट के जो इवेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उस टाइप के हम लोग कुछ सिलेक्टेड कुछ क्वेश्चन के वीडियोज हम लोग लेके आ रहे हैं। तो इसमें हम लोगों का ये चौथा वीडियो है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं question number one. Question number one में हम लोगों से पूछा गया है, under whose chairmanship under whose chairmanship the government of India has set up the Semicon India advisory committee. Bharat सरकार के किसकी अध्यक्षता में सेमिकॉन, मतलब कौन अध्यक्ष है जिसके अंडर भारत सरकार ने सेमिकॉन इंडिया एडवाइजरी कमेटी का गठन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा option number A, Ashwini Vaishnaw. Ashwini Vaishnaw, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे question number two. Question number two में हमसे पूछा गया है, who among the following will be awarded the prestigious Saraswati Samman Samman 2021 for his collection of poem मैं तो यहाँ हूँ। तो इसमें पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किस किसे उनके कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ के लिए प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया। 2000 सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किसे किया गया जिनका कविता संग्रह है मैं तो यहाँ हूँ? तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा option number A, professor Ramdaras Mishra. Professor Ramdaras Mishra. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रोफेसर रामदरस मिश्रा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम लोग देखेंगे question number three. Question number three में हमसे पूछा गया है, which of the following bank has launched digital transformation project Sambhav. निम्नलिखित में से किस बैंक ने डिजिटल परिवर्तन परियोजना संभव शुरू की? Which of the following bank has launched digital transformation project Sambhav. किस बैंक ने जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है संभव की शुरुआत की है? तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा option number C, UBI bank ने। यूबीआई बैंक ने। इसका करेक्ट आंसर क्या है हमारा? Option number C, UBI bank ने। ठीक है, उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं।
Question number four, question number four में हमसे क्या पूछा गया है? Who among the following, who among the following has been reappointed as the managing director, जिसको हम लोग एमडी भी बोलते हैं, एंड चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, जिसको सीईओ भी बोलते हैं, of DCB bank. DCB bank को, को किसको रीअपॉइंट किया गया है? डीसीबी बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर एमडी प्लस उसके साथ सीईओ भी। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा option number D Murali Natarajan. Option number D Murali Natarajan. ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम लोग देखेंगे फिर question number five. Question number five में who has been conferred, who has been conferred with conferred with the Women Transforming India Award at the sixth Indo American Chamber of Commerce Award 2022। Sixth Indo American Chamber of Commerce Award 2022 में वोमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? ये जो वोमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड है इसे किसको दिया गया है? Sixth Indo American Chamber of Commerce Award दो हज़ार दो हज़ार बाईस में किसे दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Beena Modi को। इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option number A Beena Modi. तो आई होप को आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरह से और भी हम लोग करंट से रिलेटेड जो इवेंट हुआ है और करंट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है जो कि बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इस टाइप का क्वेश्चन हम लोग और लेके आएंगे। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। आप लोग इसे शेयर कीजिए और देखिए। Thank you.